Hi I am Aryan. आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। मेरा आज का टॉपिक है विल मतलब होता है गा गे गी, सेल मतलब भी होता है गा गे गी और वुड वुड मतलब भी होता है गा गे गी। Number one shall. Shall मतलब होता है जो सेंटेंस में के लास्ट में गा गे गी आए। फॉर्मूला देख लेते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट लाएंगे, उसके बाद सेल, उसके बाद वर्ब वन। एक सेंटेंस लेते हैं, मैं कल जाऊंगा। मैं कल जाऊंगा सेंटेंस को बनाते हैं फॉर्मूला के अनुसार। सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट मैं का आई हुआ, उसके बाद सेल लगाना है गा गे गी के लिए, सेल लगा दिए। उसके बाद वर्ब वन लिखना है, जाना का इंग्लिश क्या होता है गो, लिख दिए। मेरा सेंटेंस में और क्या बच गया, कल। कल का इंग्लिश क्या होता है टुमारो, टुमारो लिख दिए। सेंटेंस बन गया, मैं कल जाऊंगा, I shall go tomorrow. आपको ये बता दें कि सेल का प्रयोग भविष्य में होने वाले काम को बताने के लिए किया जाता है। एक और सेंटेंस ले लेते हैं, हम लोग गाना गाएंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट हम लोग का वी हुआ, उसके बाद सेल लगाना है गागी के लिए, सेल लगा दिए। उसके बाद गाएंगे का इंग्लिश लिखना है जो कि वर्ब वन है, सिंग लिख दिए, we shall sing और क्या बच गया गाना, उसका लिखेंगे ए सॉन्ग। मेरा सेंटेंस बन गया we shall sing a song. हम लोग गाना गाएंगे का सेंटेंस बना we shall sing a song. आपको एक चीज़ और बता दें, अंग्रेजी में कोई भी चीज़ एक चीज़ जताने के लिए उसके आगे ए और एन लगाते हैं। जैसे यहाँ पर हम लोग गाना गाएंगे का we shall sing a song, यहाँ पर ए सॉन्ग क्यों लगाएं, क्योंकि यहाँ पर एक गाना के लिए बोला गया ए सॉन्ग। ओके, इंग्लिश में कोई भी एक चीज़ के लिए ए और एन लगाते हैं। अगला टॉपिक है will. Will का इंग्लिश होता है गा गे गी। इसका फॉर्मूला है, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, उसके बाद विल और उसके बाद वर्ब वन। Will और सेल दोनों जुड़वा भाई सा है। सेल का प्रयोग मॉडर्न इंग्लिश में नहीं के बराबर होता है, विल का प्रयोग बहुत ही ज़्यादा होता है। हम लोग हर चीज़ में विल का प्रयोग करते हैं गा गे गी के लिए। जैसे मैं कल जाऊंगा, अभी हम लोगों ने बनाया I shall go tomorrow, इसको हम बना भी सकते हैं I will go tomorrow. और फॉर्मूला के अनुसार बनाते तो सबसे पहले सब्जेक्ट लिखते मैं का आई, उसके बाद विल लगाएंगे, विल लगा दिए, उसके बाद जाना का इंग्लिश गो होता है जो कि वर्ब है, लिख दिए I will go और बचा सेंटेंस टुमारो लिख दिए I will go tomorrow, मैं कल जाऊंगा, I will go tomorrow. एक और सेंटेंस ले लेते हैं, हम लोग गाना गाएंगे। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट यहाँ पर हम लोग का वी हुआ, उसके बाद विल लगाना है, विल लगा दिए। उसके बाद गाएंगे का इंग्लिश लिखना है सिंग। उसके बाद क्या गाएंगे, गाना। गाना का इंग्लिश होगा ए सॉन्ग। मेरा सेंटेंस बन गया we will sing a song, हम लोग गाना गाएंगे का बना we will sing a song. आप सेल लगा सकते हो या विल, दोनों में से कोई भी एक लगा सकते हो, पर मॉडर्न इंग्लिश में विल का प्रयोग बहुत ही ज़्यादा होता है, सेल गायब सा हो रहा है। तीसरा टॉपिक है वुड। वुड का इंग्लिश भी गा गे गी के लिए होता है। वुड का प्रयोग हम लोग प्रेजेंट यानी वर्तमान के लिए करते हैं। जैसे विल का प्रयोग, will shall का प्रयोग कल के लिए करते हैं, जो काम हम कल फ्यूचर में करेंगे उसके लिए will shall का प्रयोग करते हैं। लेकिन वुड का प्रयोग हम लोग वर्तमान के लिए करते हैं, अभी के लिए करते हैं। जैसे मैं अभी खाना चाहूँगा, इसे इंग्लिश में बोलेंगे I would like to eat now. क्या बोलेंगे, I would like to eat now. एक और सेंटेंस, इस यूनिफॉर्म में आप बहुत अच्छे लगोगे, इसे इंग्लिश में बोलेंगे you would look nice in this uniform. एक और सेंटेंस वुड से रिलेटेड, आज रात मैं यहाँ रुकना चाहूँगा, इसे इंग्लिश में बोलेंगे I would like to stay here tonight. मतलब वुड का भी गा गे गी के लिए होता है, पर यह वर्तमान के लिए होता है, और will shall का प्रयोग फ्यूचर यानी कल परसों के लिए होता है। जैसे मैं तुमसे मिलूँगा, एक सेंटेंस ले लेते हैं, इसको हम बनाएंगे I will meet you. अगर ये हम कल मिलते हैं तो I will meet you बोलेंगे, और ये आज हम मिलते हैं तो बोलेंगे I would meet you. दोनों ही करेक्ट है। एक और सेंटेंस ले लेते हैं, जैसे मैं वहाँ जाऊँगा, इसको इंग्लिश में बनाएंगे I will go there. अगर हम I will go there लिखते हैं या बोलते हैं तो हम कल परसों कहीं जाएंगे, और अगर बोलते हैं I would go there मतलब आज हम कहीं जाएंगे। विल का प्रयोग फ्यूचर के लिए और वुड का प्रयोग अभी के लिए होता है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं। ये रहा होमवर्क, मैं वहाँ पढ़ूँगा। चलिए इसे आपको वुड, will, shall तीनों तरीके से कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. और एक बात, तीनों का फॉर्मूला सेम है। सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद will, shall, would तीनों में से कोई एक, उसके बाद वर्ब वन, यानी सब्जेक्ट, will, shall, would और उसके बाद वर्ब वन। यही फॉर्मूला के अनुसार बनाना है।
वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को बजा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे नए वीडियोज के।